हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel power of maths academy. बच्चों, आज से हम super tet के मैथ्स की प्रैक्टिस क्वेश्चन की क्लास स्टार्ट कर रहे हैं। दोस्तों यकीन मानिए, आप जो भी प्रैक्टिस करोगे ना, सब अपडेटेड सवाल होंगे और बहुत सारे एग्जाम में आए हुए सवाल होंगे। तो दोस्तों आप बिल्कुल सीरियस होकर इन क्वेश्चन को अटेंड कीजिएगा और देखिएगा एग्जाम में जब भी आप super tet का एग्जाम दोगे ना, तो बिल्कुल सेम टू सेम यही सवाल आपको मिलने वाले। तो दोस्तों बिना समय बर्बाद करते हुए आज का पहला सवाल आपके सामने ये रहा, जो कि नंबर सिस्टम का रहने वाला है। दोस्तों आज जो सवाल कराए जाएंगे ना, वो सारे नंबर सिस्टम से कराए जाएंगे। दोस्तों धीरे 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 करके हर एक टॉपिक से आपको सवाल कराए जाएंगे। तो दोस्तों आज का पहला सवाल हमारा क्या कह रहा है, जरा ध्यान से सुनिएगा कि वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करें जिसके द्वारा चौंतीस, अट्ठावन और चौरानवे को विभाजित करने पर प्रत्येक मामले में समान शेष रहे। समझे, आपसे कह क्या रहा है कि प्रत्येक मामले में समान शेष रहे। क्या करना है, वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करनी है जिसके द्वारा चौंतीस को अट्ठावन और चौरानवे को अगर विभाजित करेंगे ना, तो प्रत्येक मामले में शेषफल जो रहना चाहिए वो समान रहना चाहिए। दोस्तों जब भी इस टाइप का सवाल आता है ना, तो आपका सिर्फ एक ही मेथड होना चाहिए। वो मेथड ये होना चाहिए कि आप ऑप्शन की सहायता लें और देखें कि मैं किससे भाग करूंगा कि मुझे समान शेषफल मिलना चाहिए। और आपसे कह क्या रहा कि सबसे बड़ी संख्या, यानी कि ऑप्शन भी आपको सबसे बड़ा पहले चेक करना है। तो इसमें सबसे बड़ा कौन सा है, आप कहोगे छः, नौ, बारह और आठ में सबसे बड़ा कौन सा है, आप कहोगे बारह है। तो बारह को पहले हम चेक कर लेते हैं। देखो बारह से भाग करोगे, बारह दूनी कितना होता है चौबीस, चौबीस में यहाँ है क्या, आप कहोगे चौंतीस है, यानी कि यहाँ शेषफल मिलेगा कितना, आप कहोगे दस मिलेगा। यहाँ देखो बारह चौको अड़तालीस, अड़तालीस और दस कितना होता है अट्ठावन, यहाँ भी शेषफल हमको मिलने वाला कितना दस। अब देखो यहाँ अगर भाग करेंगे तो बारह सत्ते कितना होता है चौरासी, चौरासी और दस कितना होता है चौरानवे, यहाँ भी शेषफल कितना मिला दस। यानी कि कह रहा है कि प्रत्येक मामले में समान शेष रहे। देखो यहाँ समान शेषफल बच रहा है ना हर मामले में, और सबसे बड़ी संख्या भी है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चा, आप कहोगे option number C is the right answer. दोस्तों जब भी इस टाइप के सवाल अगर आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे ना, तो आपका सीधा एक ही मेथड होना चाहिए कि हम ऑप्शन से इसको करें, क्योंकि ऑप्शन से करोगे ना तो चीज़ें आसान हो जाएंगी और सबसे फास्ट तरीके से आप इसको कर पाओगे। I hope दोस्तों आपको पहला सवाल बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दो की। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर दो आपके सामने ये रहा, बहुत ही आसान सवाल है, जरा ध्यान से सुनिएगा। क्या कह रहा है कि वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करें जिसके द्वारा सैंतालीस, पचानवे और एक सौ सत्तासी को विभाजित करने पर प्रत्येक मामले में समान शेष रहे। दोस्तों ऐसा सवाल हम कर चुके हैं ना, कैसे करते हैं आपको तरीका पता है। तो आप एक काम कीजिएगा, सबसे पहले वीडियो को पॉज कीजिएगा, फिर उसको सॉल्व कीजिएगा, उसके बाद आप हमारा सोल्यूशन देखना। आप मुझे तो कह क्या रहा, सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करें। मैंने बोला कि एक ही तरीका है, सिर्फ ऑप्शन से देखो सबसे बड़ी संख्या है क्या है सब, आप कहोगे तेरह है, पहले तेरह को चेक करते हैं, तेरह से भाग करेंगे, यहाँ सैंतालीस, तेरह तिया कितना होता है उनतालीस होता है, और उनतालीस और आठ कितना होता है आप कहोगे सैंतालीस, यानी कि शेषफल यहाँ बचेगा कितना आठ।
यहाँ देखो तेरह सत्ते कितना होता है, इक्यानवे, और इक्यानवे प्लस चार करोगे कितना हो जाएगा, पचानवे, यानी कि यहाँ शेषफल कितना बचेगा, यहाँ चार बचेगा। आपसे कह रहा कि शेषफल जो है बच्चा वो समान रहे, यहाँ देखो शेषफल समान है नहीं, इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए गलत हो जाएगा। अब तेरह के बाद में बड़ी संख्या कौन है, आपको अगर नौ है, नौ को चेक करेंगे, देखो नौ अपना पैंतालीस, यहाँ बचेगा कितना, दो बचेगा। नौ दशमलव नब्बे, यहाँ शेषफल कितना बचेगा, पाँच बचेगा। यहाँ भी शेषफल समान नहीं है बच्चा, तो ऑप्शन नंबर सी भी गलत हो जाएगा। इतनी बात समझ गए। आप सात से भाग करेंगे, देखो ध्यान से, सात सत्ते उनचास होता ना, सात छंग बयालीस, यहाँ शेषफल कितना बचेगा, पाँच, और तेरह सत्ते इक्यानवे होता है, यानी कि शेषफल यहाँ कितना बचेगा, आपको चार बचेगा। सात को अगर आप तेरह बार पढ़ोगे तो इक्यानवे होगा ना, तो चार बचेगा। यहाँ शेषफल समान है नहीं, समान शेषफल है नहीं, तो ये भी गलत हो जाएगा। अब बच्चा तीन ऑप्शन गलत हो गए तो ऑप्शन नंबर बी की सही होना इसकी मजबूरी हो जाती है, आपको चेक करने की जरूरत नहीं है। I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। चलिए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की। तो दोस्तों ये रहा क्वेश्चन नंबर तीन, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है कि छः और बारह से भाज छोटी से छोटी पूर्ण वर्ग संख्या बताइए। आप मुझे तो ऐसी संख्या बतानी है जो कि पूर्ण वर्ग हो और साथ ही साथ छः से भी कटे और बारह से भी कटे। पूर्ण वर्ग का मतलब क्या है समझे, वो किसी भी न, किसी ना किसी नंबर का स्क्वायर होना चाहिए। आप मुझे तो एक सौ बानवे क्या किसी भी नंबर का स्क्वायर है, आपको अगर नहीं है, और ना ही हमारा एक सौ आठ है। देखो छत्तीस तो छः का स्क्वायर है, इसका मतलब ये पूर्ण वर्ग होगा, और एक सौ चौवालीस भी बारह का स्क्वायर है, इसका मतलब ये भी पूर्ण वर्ग है। आपसे पूछ रहा है कि छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करनी है। आप मुझे तो एक सौ चौवालीस और छत्तीस में सबसे छोटी संख्या कौन सी है, आपको अगर छत्तीस है, तो हम सबसे पहले इसको चेक करेंगे ना कि ये हमारी संख्या जो है छः से कट रही है कि बारह से कट रही है, दोनों से कटनी चाहिए ना। देखो छह रंग छत्तीस होता है, बारह तिया छत्तीस होता है, छोटी से छोटी भी संख्या है, इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो राइट आंसर हो जाएगा। हालांकि कट तो छः से एक सौ चौवालीस भी रहा है और बारह से भी कट रहा है, लेकिन ये बड़ा है ना छत्तीस से, इसलिए हम इसको आंसर गलत कर सकते हैं एक को। इसका मतलब सीधा सीधा आंसर हमारा कौन सा हो जाएगा, option number B is the right answer. बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है, थोड़ा कंफ्यूज आपको एग्जाम में कर सकता है। I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। चलिए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चार की। तो दोस्तों ये रहा क्वेश्चन नंबर चार, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है कि वह छोटे से छोटा घन कौन सा होगा जो पाँच, दस और पंद्रह से पूर्णतः विभाजित होता है। आपसे क्या कह रहा है, छोटे से छोटा घन होना चाहिए। आप मुझे बताओ बहुत ध्यान से, ऑप्शन में सभी घन दिए गए होंगे, हम चेक कर लेते हैं कौन घन है कौन नहीं है। आप मुझे तो सभी ऑप्शन को अगर ध्यान से देखेंगे ना तो लास्ट में तीन जीरो तीन जीरो तीन जीरो तीन जीरो दिए गए ना, तो तीन जीरो का मतलब ये होता है कि दस का क्यूब हो सकता है। अगर मैं तीन जीरो को थोड़ी देर के लिए भूल जाता हूँ, यहाँ पर देखो तीन जीरो को अगर आप कट कर दो तो कोई दिक्कत नहीं। आप मुझे तो बचा क्या चौबीस, चौबीस क्या किसी भी नंबर का घन हो सकता है? आप कहोगे बिल्कुल भी नहीं हो सकता है। इक्कीस क्या किसी भी नंबर का घन होता है? आप कहोगे नहीं होता है। जब नहीं होता है इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर बी तो गलत हो जाएंगे। देखो चौंसठ होता है क्या? आप कहोगे चार का घन होता है। ऐसी प्रकार से सत्ताईस होता है क्या? आप कहोगे बिल्कुल तीन का घन होता है। हिंदी बात समझ गए। अब बचे आपके सामने दो ऑप्शन। अब आपको चेक क्या करना है, आपको चेक करना है कि वो नंबर जो है वो पाँच से भी करना चाहिए, दस से भी करना चाहिए और पंद्रह से भी करना चाहिए। यहाँ देखो पंद्रह से करने का नियम क्या होता है बच्चा, पंद्रह के फैक्टर करोगे ना, तीन पच्चीस पंद्रह होता है, यानी कि ऐसा नंबर जो हमारा तीन से भी करना चाहिए और पाँच से भी करना चाहिए, तभी वो नंबर हमारा पंद्रह से कट जाएगा। आप मुझे बताओ, यहाँ चौंसठ दे रखा ना, यहाँ सम संख्या दे रखी है, सम संख्या क्या कभी तीन से कटती है? आप मुझे बताओ, तीन के पहाड़े में कभी आप चौंसठ को देखा है ना? कभी नहीं देखा ना, तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर सी भी गलत हो जाएगा। तीन ऑप्शन गलत हो गए बच्चा, तो ऑप्शन नंबर डी की सही होना इसकी मजबूरी हो जाती, क्योंकि ऑप्शन नंबर डी ऐसा है जो पाँच से कटेगा। पाँच से कटने का नियम लास्ट में जीरो होना चाहिए या पाँच होना चाहिए, जीरो पाँच हो रहा ना, यहाँ तो जीरो दे रखा है। दस से करने का नियम यहाँ पर जीरो होना चाहिए, और पंद्रह से करने का नियम यहाँ तीन से भी करना चाहिए, पाँच से भी करना चाहिए। पाँच से वो सभी नंबर ऑलरेडी कट रहे हैं, लेकिन तीन से भी करना चाहिए, तीन से चौंसठ तो कटता नहीं है, तीन से सत्ताईस कटेगा ना, जीरो का कोई मतलब ही नहीं है। इतनी बात समझ गए? तो इसका जो राइट आंसर होगा बच्चा वो क्या होगा, option number D is the right answer. I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। चलिए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच की। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर पाँच आपके सामने ये रहा, बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है। क्या कह रहा है कि वह सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी जो तीन सौ अट्ठानवे, चार सौ सैंतीस और चौवन सौ पच्चीस से भाग देने पर सात, बारह और दो शेष बचता हो। बहुत ही ध्यान से समझिएगा, क्या कह रहा है कि सबसे बड़ी संख्या आपको चेक करनी है, जिसमें अगर मैं भाग दे देता हूं ना तो सात बचना चाहिए पहले से, और दूसरे से बारह बचना चाहिए, और तीसरे से हमारा दो बचना चाहिए। आप मुझे तो ऑप्शन में सबसे बड़ी संख्या है कौन सी, आपको उन्नीस है। तो सबसे पहले मैं इसको चेक कर लेता हूं ना, उन्नीस से अगर आप भाग दोगे, देखो उन्नीस दूनी कितना होता है, अड़तीस होता है, एक बच्चे का अठारह हो जाएगा, यानी कि यहाँ शेषफल कितना बचेगा आपको अठारह बचेगा। लेकिन कह रहा सवाल शेषफल यहाँ कितना बनना बचना चाहिए, सात बचना चाहिए। इसका मतलब ये ऑप्शन तो हो नहीं सकता बच्चा, इतनी बात समझ गए ध्यान से। अब इसके बाद कौन सा बच्चा आप कहोगे, इससे छोटा नंबर क्या है, सत्रह है, सत्रह से भाग करते हैं। देखो नंबर हमारा लिखा कितना आप कहोगे तीन सौ अट्ठानवे है, अगर मैं सत्रह से भाग करता हूँ बच्चा, देखो सत्रह दूनी कितना होता है चौंतीस, कितना बचेगा पाँच, अट्ठावन हो जाएगा ना। सत्रह तिया कितना होता है इक्यावन, बचा कितना आपको इक्यावन और सात कितना होता है अट्ठावन होता है, यानी शेषफल कितना बच रहा है सात। जैसा कह रहा वैसा मिल रहा है ना। अब हम दूसरे में चेक कर लेते हैं, देखो यहाँ नंबर क्या है आपको चार सौ सैंतीस है। अगर मैं सत्रह से भाग करता हूँ तो शेषफल मुझे कितना मिलना चाहिए, आपको बारह मिलना चाहिए। आप मुझे तो सत्रह से भाग करो, देखो सत्रह दूनी चौंतीस हो जाएगा, चौंतीस और नौ कितना होता है तैंतालीस होता है, यहाँ बचेगा कितना सत सत्तानवे हो जाएगा ना। सत्रह तिया इक्यावन, सत्रह चौक अड़सठ, सत्रह अपना पचासी, पचासी प्लस बारह कितना होता है आपको बच्चा सत्तानवे होता है, यानी कि यहाँ भी शेषफल कितना मिल रहा है बारह मिल रहा है। ठीक है, अगर आप मुझे बताओ यहाँ देखो चौवन सौ पच्चीस से भाग करो, देखो चौवन सौ पच्चीस अगर लिखोगे ना, अगर आप सत्रह से भाग करोगे तो शेषफल हमको कितना मिलना चाहिए दो मिलना चाहिए। भाग कर लो, देखो सत्रह तिया कितना होता है इक्यावन होता है, तीन बचेगा बत्तीस हो जाएगा, फिर सत्रह एकम सत्रह, ठीक है, आप कितना बचा आप कहोगे सत्रह एकम सत्रह, तीन बीस होता है और यहाँ बत्तीस होता था ना, बीस और बाईस मतलब कि कितना बचेगा सत्रह एकम सत्रह और तीन कितना हुआ बीस हुआ, फिर बारह तीन पंद्रह यानी कि एक सौ पचपन बचा।
अब सत्रह निम्मा कितना होता है, आपको एक सौ तिरपन होता है, यानी कि दो शेषफल मिल रहा है, काम बन गया ना। यहाँ जो कह रहा है बस वही बात हो गई ना। इसका मतलब इसका जो राइट आंसर होगा, बड़ी से बड़ी संख्या कौन सी होगी, आपको ऑप्शन नंबर सी होगा। और भी दो ऑप्शन बचे हैं ना, लेकिन इसको चेक करने की ज़रूरत है नहीं क्योंकि ये इससे छोटे हैं। अगर इससे बड़े होते तो हम चेक करते, लेकिन हम कह क्या रहे, सबसे पहले आप बड़े ऑप्शन को ही पकड़ो, क्योंकि आपसे कह रहा है कि बड़ी से बड़ी संख्या कौन सी होगी। I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। चलिए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर छः की। तो दोस्तों ये रहा क्वेश्चन नंबर छः, बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है। क्या कह रहा है कि एक नौ अंकों की संख्या जो दे रखी है इतनी, ठीक है, ये नौ अंकों की संख्या है, कह रहा है कि बहत्तर से विभाज्य है, तो बताना ये है कि under root seven x minus three y क्या होगा। आप मुझे तो आपके सामने संख्या कौन सी दे रखी जरा लिख लेते हैं, eight nine five six three x eight seven और वाई, ये नौ अंकों की संख्या है। कह रहा है कि बहत्तर से विभाज्य है। आप मुझे तो बहत्तर का फैक्टर ऐसे कीजिए जो एक दूसरे के कॉमन ना हो, मतलब कि आठ निम बहत्तर होता ना, आठ और नौ, क्योंकि हमको बहत्तर से डिविजिबिलिटी पता नहीं है, लेकिन इसके फैक्टर की डिविजिबिलिटी पता है ना। ऐसा नंबर जो हमारा आठ से कटना चाहिए और ऐसा नंबर जो हमारा नौ से कटना चाहिए, यदि इन दोनों से कट रहा है तो वो संख्या हमारी पूरी पूरी बहत्तर से कटेगी। बस इतनी नॉलेज आपको पता होनी चाहिए, इससे आपका आंसर आ जाएगा। देखना ध्यान से। अब मुझे तो आठ से कटने का नियम क्या कहता है बच्चा, कि आठ से कटने का नियम हमारा ये कहता है कि लास्ट के तीन डिजिट, लास्ट के अगर तीन डिजिट बच्चा आठ से कट जाएंगे तो वो नंबर हमारा कितना भी बड़ा क्यों ना दिया जाए, वो सारा नंबर हमारा आठ से कट जाएगा। आप मुझे तो यहाँ बाई की जगह पर क्या हो सकता है, सबसे पहले हम काट से काट के देखते हैं, आठ एकम आठ, यहाँ सेवन है। आप मुझे तो सेवन और यहाँ बाई की जगह पर क्या होगा जो पूरा पूरा कट जाएगा। ऐसा पहाड़ा पढ़ो ना, देखो आठ निम बहत्तर होता है, यानी कि अगर बाई की जगह पर बच्चा दो होता तो हमारा पूरा पूरा कट जाता, तभी तो ये बहत्तर से विभाज्य है ना। इसका मतलब बाई की वैल्यू हमको पता चल गई कितनी, आपको दो है, ठीक है। अब नौ की डिविजिबिलिटी चेक करते हैं। नौ से करने का नियम क्या कहता है कि सभी अंकों को जोड़ लो और जोड़ने के बाद आपको पता चल जाएगा कि जोड़ने के बाद में कि वो नंबर हमारा अगर नौ के मल्टीपल में आता है ना तो वो नंबर हमारा नौ से कट जाएगा, नहीं तो नहीं कटेगा। यही तो है नौ की डिविजिबिलिटी। आप मुझे तो नंबर्स को जोड़ो, अगर आप नहीं जोड़ पा रहे तो देखो छः और तीन पेयर पेयर कैंसिल कर दिया करो, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ देखो नौ खत्म हो गया, ठीक है। अब देखो यहाँ देखो दो और सात ये खत्म हो गया, अब बचा कितना, आपको आठ पाँच तेरह, तेरह और आठ कितना होता है, आपको इक्कीस होता है। अब मुझे तो 21 में ऐसा मैं क्या जोड़ूं, यहाँ देखो x की वैल्यू है ना, यहाँ x लिख दो। 21 में ऐसा मैं क्या यहाँ x की वैल्यू रखूंगा कि जो हमारा नंबर 9 से पूरा पूरा कट जाएगा। नौ दूनी अठारह, नौ तिया सत्ताईस होता है, यानी कि x की वैल्यू यहाँ पर क्या रखनी पड़ेगी, छः।
छः से ज़्यादा रखोगे तो वो नंबर जो होगा नौ अंकों का ना होकर दस अंकों का हो जाएगा। हमें इस बात का भी ध्यान रखना है, समझ रहे हो? तो एस की वैल्यू यहाँ कितनी है छः, और वाई की वैल्यू हमको कितनी मिली यहाँ पर दो मिली। रख दो ना इस सवाल में, आपसे जो भी पूछा जाए ना आप रख दो। छः सत्ते कितना होता है आपको बयालीस होता है बच्चा, माइनस का तीन दूनी कितना हो जाएगा आपको छः, बयालीस में से छः जाएगा कितना बचेगा अंडर रूट थर्टी सिक्स बचेगा। और अंडर रूट थर्टी सिक्स क्या होता है आपको छः का स्क्वायर, यानी कि जो आंसर होगा वो हमारा बच्चा क्या होगा छः होगा, यानी कि option number C is the right answer. बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है, इस टाइप के सवाल आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे। अभी से कॉपी में नोट कर लीजिए कर लीजिए कि ये हंड्रेड परसेंट सवाल एग्जाम में आ सकता है। I hope दोस्तों आपको क्वेश्चन नंबर छः बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सात की। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सात आपके सामने ये रहा, बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है। क्या कह रहा है कि एक छह अंकों की संख्या, आपके सामने छह अंकों की संख्या दे रखी है, कह रहा है कि बहत्तर से विभाज्य है तो बताना ये कि x प्लस वाई का मान कितना होगा। सेम सवाल है ना, कैसे करेंगे आप मुझे तो बहत्तर से कटने का नियम क्या है बच्चा, आपको जो संख्या आठ से कटेगी और जो संख्या हमारी नौ से कटेगी वो संख्या हमारी पूरी पूरी बहत्तर से कटने वाली है। अब आठ से कटने का नियम लास्ट के तीन डिजिट, आप मुझे बताओ पहले संख्या लिख लो, क्या लिखा है four x five seven three और वाई लिखा है। सबसे पहले हम आठ से चेक करेंगे ना, क्योंकि यहाँ पर हमको बाई की वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। आठ से अगर आप चेक करोगे देखो आठ निम कितना होता है बहत्तर होता है, बचेगा कितना एक। आप मुझे तो ऐसी संख्या बताओ जो एक और बाई जो है ना, यहाँ बाई की वैल्यू मैं क्या रखूंगा जो मुझे आठ से पूरा पूरा कट जाएगा, तभी तो वो संख्या बहत्तर से विभाज्य होगी। आपको बाई की जगह पर बच्चा मैं रख देता हूँ छः, क्योंकि आठ दूनी कितना होता है सोलह होता है, बस इससे ज़्यादा पॉसिबिलिटी है नहीं। इसका मतलब बाई की वैल्यू जो आएगी बच्चा वो कितनी आएगी छः आएगी। अब नौ से कटने का नियम क्या है, आपको अगर नौ नौ का पेयर बनाते जाओ काटते जाओ, देखो चार पाँच कितना होता है नौ होता है, देखो तीन और छः कितना होता है नौ होता है, बचा कितना सात। सात में मैं ऐसा क्या जोड़ूंगा कि वो संख्या जो है नौ से कट जाए। आप कहोगे एक्स की वैल्यू बच्चा हम दो रख देते हैं ना, तो सात दो कितना होता है नौ, कट जाता है ना। इसका मतलब एक्स की वैल्यू बच्चा हमारी यहाँ कितनी होगी दो होगी और वाई की वैल्यू कितनी होगी छः। आपसे पूछ क्या रहा है एक्स प्लस वाई, यानी कि दो प्लस छः कितना हो जाएगा बच्चा, आप कहोगे आठ हो जाएगा। इसका मतलब इसका जो राइट आंसर होगा वो कितना होगा, option number C is the right answer. बहुत ही आसान सवाल है, I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। चलिए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की। तो दोस्तों ये रहा क्वेश्चन नंबर आठ, बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है। क्या कह रहा है कि एक ग्यारह अंकों की संख्या, आपके सामने ग्यारह अंकों की संख्या लिखी है, कह रहा है कि बहत्तर से विभाज्य है तो बताना यह है कि under root seven x plus seven y का मान कितना होगा। दोस्तों इस सवाल को देखते ही सॉल्व किया जा सकता है, option number C is the right answer. कैसे? आप मुझे तो आपको डिविजिबिलिटी चेक करने की जरूरत नहीं है, आपसे पूछा क्या गया उस पर फोकस कीजिए। आपसे पूछा गया बच्चा कि under root seven x plus का सेवन वाई का मान क्या होगा। आप मुझे तो दोनों से मैं अगर सात कॉमन ले लेता हूं तो आप मुझे तो भीतर क्या हो जाएगा, आप कहोगे सात एक्स प्लस वाई हो जाएगा, इतनी बात समझ गए। तो x प्लस वाई की वैल्यू यहाँ पर क्या हो सकती है? आप कहोगे x प्लस वाई की वैल्यू हमारी सात के अलावा कुछ नहीं हो सकती है, क्योंकि सात इंटू सात क्या होगा, सात का स्क्वायर होगा। जब स्क्वायर होगा तभी तो रूट कैंसिल होगा, तभी तो इसकी वैल्यू एब्सोल्यूट नंबर में आएगी। इसका मतलब x प्लस वाई की वैल्यू बच्चा सात के अलावा कुछ नहीं हो सकती है। इतनी बात समझ गए। इसका मतलब इसका जो राइट आंसर होगा, इसका जो मान निकल कर आएगा वो कितना आएगा, सात आएगा। यहाँ पर डिपेंड ये नहीं करता कि x और y की वैल्यू क्या क्या हो सकती है, समझ गए। आपको ज़्यादा कुछ नहीं सोचना है। जब भी इस टाइप की कमजोरी होती है ना सवाल में, तो आप ऐसे ही अटैक कीजिएगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है, प्रीवियस ईयर एसएससी जीडी में आया हुआ क्वेश्चन है ये। आप जब आपके एग्जाम में आएगा ना तो आप इसे आसानी से ऐसे ही सॉल्व कीजिएगा। I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। चलिए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नौ की। दोस्तों ये रहा क्वेश्चन नंबर नौ, बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है। क्या कह रहा है कि यदि संख्या, इतनी बड़ी संख्या दे रखी है आपको, निन्यानवे से विभाज्य है, तो बताना यह है कि P और Q का मान होगा। बहुत ही आसान सवाल है। किससे विभाज्य है? आपको कि निन्यानवे से विभाज्य है। अब निन्यानवे की डिविजिबिलिटी हमने तो पढ़ी नहीं है, लेकिन हम ऐसे फैक्टर कर सकते हैं जो दोनों में एक दूसरे के कॉमन कुछ भी ना हो। यानी कि ग्यारह निम्मा कितना होता है, निन्यानवे। देखो ग्यारह और नौ में कोई कॉमन है, कोई नहीं है। इसका मतलब इसकी डिविजिबिलिटी बना सकता हूँ कि ऐसा नंबर जो ग्यारह से पूरा पूरा करना चाहिए और ये नंबर हमारा नौ से भी करना चाहिए। अगर दोनों से कट रहा है तो वो नंबर हमारा निन्यानवे से विभाज्य होगा होगा। इतनी बात समझ गए। अब आपके सामने नंबर क्या लिखा, जरा ध्यान से देख लेते हैं। Six five two three six seven eight और क्या लिखा, पी और क्यू लिखा है। इतनी बात समझ गए। आप मुझे बताओ नौ से कटने का नियम आपको पता है कि सभी अंकों को जोड़ लेंगे और देखेंगे कि नौ से कट रहा है नहीं कट रहा। आप मुझे बताओ छः पाँच ग्यारह, ग्यारह दो तेरह, तेरह तीन सोलह, सोलह छः बाईस, बाईस सात कितना होता है, उनतीस, उनतीस और आठ कितना हुआ, सैंतीस, सैंतीस, सैंतीस के बाद में यहाँ आया कितना, पी और क्यू। आप मुझे बताओ पी प्लस क्यू की वैल्यू यहाँ क्या हो सकती है। आप ऑप्शन में देखोगे, देखो ऑप्शन में देखो सभी का योग कितना है, चार चार कितना होता है, आठ। यहाँ देखो छः दो आठ, यहाँ दो छः आठ, तीन पाँच आठ, सभी का योग कितना आ रहा, आठ आ रहा। अगर मैं आठ रखता हूँ तो सैंतीस प्लस आठ कितना होता है, पैंतालीस होता है, जो कि नौ से कटता करता है। लेकिन यहाँ पर सोचने वाली बात यह है कि हमको नौ की डिविजिबिलिटी चेक नहीं करनी है। क्यों नहीं करनी है? क्योंकि सारे ऑप्शन जो पी और क्यू की वैल्यू दे रखी ना, अगर मैं इनको जोड़ूंगा ना तो सभी नंबर्स का जो योग आ रहा वो सभी का सेम आ रहा है, इसलिए हम इसको चेक नहीं कर सकते हैं। चेक करने की जरूरत ही नहीं है। हमको चेक क्या करना है, हमको चेक करना है सिर्फ ग्यारह की डिविजिबिलिटी। और ग्यारह की डिविजिबिलिटी होती क्या है, ऑड प्लेसेस का सम माइनस का इवन प्लेसेस का सम। अगर वो तो जीरो होना चाहिए या ग्यारह का मल्टीपल होना चाहिए, तभी तो वो संख्या ग्यारह से कटेगी। तो हम वही करते हैं ना। देखो ऑड प्लेसेस का सम क्यू प्लस आठ करेंगे, आठ छः कितना होता है चौदह, चौदह दो कितना होता है सोलह, सोलह छः कितना होता है बाईस होता है। यानी कि हमारा आया कितना, बाईस प्लस क्यू आया।
इसका जो अंतर होना चाहिए इवन प्लेसेस का सम, यानी कि p plus सात, सात तीन दस, दस पाँच पंद्रह, यानी कि कितना होना चाहिए, पंद्रह प्लस का p होना चाहिए। और ये होना किसका, किसके बराबर चाहिए, जीरो के, तभी वो नंबर हमारा ग्यारह से कटेगा। अब यहाँ पर एक काम कर सकते हो कि आप p और q की वैल्यू रखकर देख सकते हो। देखो अगर मैं q की वैल्यू रखूंगा, यहाँ पहले ऑप्शन के देखता हूँ तो q, यहाँ q की वैल्यू है कितनी, आपको चार, बाईस प्लस चार कितना होता है छब्बीस, यहाँ कितना है p की वैल्यू चार है, पंद्रह चार कितना होता है उन्नीस, छब्बीस में से उन्नीस जाएगा तो बच्चा कभी जीरो मिलेगा या ग्यारह का मल्टीपल मिलेगा, आप कहोगे नहीं मिलेगा, तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए नहीं हो सकता है। इसी प्रकार से p की वैल्यू अगर आप छः रखोगे तो पंद्रह छः कितना हो जाएगा बच्चा, आप कहोगे इक्कीस हो जाएगा, और q की वैल्यू अगर दो रखोगे तो बाईस दो कितना हो जाएगा चौबीस। अब चौबीस में से इक्कीस घटेगा तो मिलेगा कितना तीन, हमको चाहिए क्या जीरो मिलना चाहिए या ग्यारह का मल्टीपल मिलना चाहिए, इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी भी नहीं हो सकता। अब ऑप्शन नंबर सी रखो, पी की वैल्यू अगर आप दो रखोगे ना बच्चा तो पंद्रह प्लस दो कितना हो जाएगा, आप कहोगे सत्रह हो जाएगा, ठीक है। क्यू की वैल्यू अगर आप छः रखोगे तो बाईस प्लस छः कितना हो जाएगा, आप कहोगे अट्ठाईस हो जाएगा। अब 28 में से अगर आप 17 घटाओगे बच्चा कितना मिल रहा है, 11 मिल रहा है। कंडीशन सेटिस्फाई, अगर 11 मिल रहा है या 11 का मल्टीपल मिल रहा है या 0 मिल रहा है तो वो संख्या हमारी 11 से डिवाइड हो जाएगी। इसका मतलब P और Q की जो वैल्यू होगी ना बच्चा वो कितनी होगी, 2 और 6 होगी, यानी कि option number C is the right answer. हमको ऑप्शन नंबर डी चेक करने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो हंड्रेड परसेंट गलत हो जाएगा, क्योंकि हमने ऑप्शन नंबर सी को सेटिस्फाई कर लिया है। I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। चलिए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दस की। तो दोस्तों ये रहा क्वेश्चन नंबर दस, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है कि यदि दस अंकों की संख्या आपके सामने दस अंकों की संख्या दे रखी है, कह रहा है कि संख्या जो है बच्चा वो अट्ठासी से विभाज्य है तो y के अधिकतम मान पर two x minus three y क्या होगा। एक चीज हमेशा ध्यान रखना, यहाँ कह कह रहा y के अधिकतम मान पर, बहुत ही इंटरेस्टिंग लाइन है। और कह रहा है किससे विभाज्य है बच्चा, आप कहोगे अट्ठासी से विभाज्य है। अब अट्ठासी से करने का नियम हमको पता नहीं, लेकिन एक काम करते हैं ना, फैक्टर करते हैं, ग्यारह अट्ठे कितना होता है अट्ठासी, यानी कि हम लोग डिविजिबिलिटी बना सकते हैं। ऐसा नंबर जो ग्यारह से करना चाहिए और ऐसा नंबर जो आठ से करना चाहिए, अगर दोनों से कट रहा है तो वो संख्या जो होगी वो अट्ठासी से पूरी पूरी कट जाएगी। लेकिन एक चीज़ यहाँ ध्यान रखना, कह रहा बाई के अधिकतम मान पर। सबसे पहले हम दस अंकों की संख्या लिख लेते हैं। क्या लिखा है दस अंकों की संख्या, six four three x one one four five y और टू। ठीक है, आप मुझे बताओ सबसे पहले हम किसकी डिविजिबिलिटी चेक करेंगे। आपको के आठ की डिविजिबिलिटी आसान है, क्योंकि आठ की डिविजिबिलिटी कैसे चेक करते हैं, लास्ट के तीन डिजिट देख लेते हैं। लास्ट के तीन डिजिट यहाँ पर क्या होना चाहिए जो कि संख्या हमारी आठ से पूरी पूरी कट जाए। आप मुझे बताओ बाई की जगह पर क्या होगा, आपको एक हो सकता है, क्योंकि पाँच सौ बारह होगा तो चौंसठ अट्ठे पाँच सौ बारह हो जाता ना। आप मुझे तो, लेकिन यहाँ एक नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? आपसे कह रहा कि बाई का अधिकतम मान होना चाहिए, और यहाँ पर एक डिजिट का अधिकतम मान होता कितना, आप कहोगे लास्ट सबसे ज़्यादा अगर मैं सोचूंगा ना तो नौ तक सोच पाऊंगा। अगर यहाँ पर बच्चा अगर नौ होता, देखो क्या नौ, नौ रखने पर आठ से करता, आप कहोगे आठ सते छप्पन, फिर बचेगा कितना तीन, यानी कि बत्तीस हो जाएगा, आठ चौको बत्तीस, यानी कि नौ से पूरा पूरा कट रहा है, यानी कि आठ से पूरा पूरा कट रहा है ना, यानी कि बाई की वैल्यू अगर मैं नौ रखता हूँ, क्योंकि नौ से ज़्यादा नहीं रख सकते हो ना, नौ से ज़्यादा अगर रखोगे तो बाई जो यहाँ पर होगा वो संख्या जो हो जाएगी वो ग्यारह अंकों की हो जाएगी। आपसे कह रहा है कि दस अंकों की, इसका मतलब बाई का अधिकतम मान कितना पॉसिबल है आपको नौ। यहाँ से हमको एक बात पता चल गई कि बाई की वैल्यू जो होगी बच्चा वो कितनी होगी, नौ होगी। ठीक है, आप देखो ग्यारह की डिविजिबिलिटी चेक करते हैं कैसे, ऑड प्लेसेस का सम देखो दो और पाँच कितना होता है सात, सात एक आठ, आठ प्लस एक्स करेंगे, फिर आठ चार बारह, यानी कि बारह प्लस एक्स ये हो जाएगा, माइनस के इवन प्लेसेस का सम, इवन प्लेसेस का सम देखो नौ चार तेरह, तेरह एक चौदह, चौदह तीन कितना होता है सत्रह, सौ सत्रह छः कितना होता है आपको हो गया तेईस। इसकी वैल्यू जो होनी चाहिए बच्चा वो जीरो के बराबर होनी चाहिए। आप मुझे तो यहाँ x की वैल्यू मैं क्या रख सकता हूँ कि मुझे जीरो मिलना चाहिए या मैं कहूँ ग्यारह का मल्टीपल मिलना चाहिए, जीरो मिलना चाहिए या ग्यारह का मल्टीपल मिलना चाहिए। एक चीज़ ध्यान रखना, यहाँ देखो अगर मैं x की वैल्यू अगर मैं जीरो रख देता हूँ ना तो 12 प्लस जीरो बारह, बारह में से तेईस जाएगा कितना बचेगा, माइनस का ग्यारह बचेगा। और चूंकि ये ग्यारह का मल्टीपल है, हालांकि चाहे माइनस आए चाहे प्लस आए इस बात पर डिपेंडेंट नहीं करता है, होना हमारा ग्यारह का मल्टीपल चाहिए, चाहे वो पॉजिटिव आए चाहे नेगेटिव आए, कोई फर्क नहीं पड़ता। देखो x की वैल्यू जीरो रख दी, यहाँ पर ऐसी तो कोई बात कही नहीं कि x के बारे में कुछ बोला हो, इसका मतलब x की वैल्यू हम कुछ भी रख सकते हैं। x की वैल्यू अगर आप जीरो रखोगे बच्चा तो आप मुझे बताओ आपको ग्यारह का मल्टीपल मिल रहा है, कहानी सेटिस्फाई हो गई ना। आपसे कह रहा कि two x minus three y क्या होगा, two x minus three y यानी कि x की वैल्यू हो जाएगी बच्चा यहाँ पर जीरो, और थ्री वाई यानी कि y की वैल्यू कितनी है आपको नौ, माइनस का थ्री इंटू नाइन करोगे ना तो कितना हो जाएगा नौ तिया सत्ताईस, यानी कि माइनस का ट्वेंटी सेवन जो होगा बच्चा वो हमारा आंसर हो जाएगा। माइनस का ट्वेंटी सेवन कहाँ दे रखा, ऑप्शन नंबर डी में दे रखा। थोड़ा ट्रिकी सवाल है, अगर आप ध्यान से समझते हो ना तो चीज़ें आपको अच्छी तरीके से समझ में आएंगी। I hope दोस्तों आपको आज के दस सवाल बहुत ही बेहतरीन लगे होंगे और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मास्टर हैं, समझे। ऐसे सवाल अगर आप करोगे ना तो आपका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन हो जाएगा। I hope दोस्तों आपको ये क्लास पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर देना वीडियो को, और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, और हाँ अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर देना ताकि सभी को पता चले कि हाँ super tet की प्रैक्टिस की मैथ्स की क्वेश्चन की क्लास ना ऐसे होती है। I hope दोस्तों आप सभी लोग ऐसा ही करोगे। चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद दोस्तों।